हमारे साथ जूरे रहने के लिए स्मार्ट गयान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकर को दवाना मत भूलिए हम अपने फोन पराए और इस वीडियों में हम देखने वाले फोन में पिश एप डाउन लुड नहीं हो रहा तो उसे की से हम कैसे कर सकते हैं इस प्रोब्डम को हम कैसे ठीक کر सकते हैं इसके लिए बहुत ही ज्यादा सिमपल और बहुत ही उसके वाद हम लोग यहाँ पर सेर्च करेंगे पेच पीए वाई है पर उपर में दीखेगा पेज एपसी एपसके लिखे करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही समय से यहाँ पर पेंडिंग लिख रहा है और यहाँ पर यह जो है है install नहीं होता है download भी नहीं होता है तो इस problem को हम लोंग कैसे ठिक कर सकते हैं देख सकते हैं यहां पर बहुत ही लंबा समय से यहां पर इन्स्ट लिग रहा है यहां पर यह बेटिंऑ बेटिंग फोर्ई-धा lic कुछ देंद्स ंदhouses कुंह लिखते रहाता है ठीक है अभी प्रप्लम्म को हम लोक ऐसे कर सकते हैं इसके लिए बहुत ज़्यादा आसान तरिका है स्मौ सां यहांसे रहीड केंसिल उट сюж पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां से हमें इहां पर profil पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक option दीखेगा manage apps and devices इसके जारे करेंगे इसके बाद आपडेटिंग apps इसपर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहां से हमें एक बड़ छेक कर लेना है कि कोई update में तो नहीं लगा हुआ है अगर कोई भी app अपडेट में लगा हुआ है तो सिंपल सामें cancel पर क्लिक कर देना है cancel पर क्लिक करने के बाद यहां से हम लोग back आजाएंगे इसके प्लेयर स्टोर से बाहर आजाएंगे बाहर आने के बाद यहां पर प्लेयर स्टोर पर long press किजिए इसके बाद एप इन फोकुलेगा इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहां से एक बार फोर स्टोर पर क्लिक कर देना है OK पर क्लिक कर देना है ठीक है उसके बाद यहां से हम लोग बाहर आजाएंगे बाहर आने के बाद यहां पर फिर से play store को open किरीजी है और उसके बाद फिर से search करेंगे page app उसके बाद हम फिर से install पे click करते हैं और आप देखते हैं कि जो हमारा application है वो install होना सुरू होता है कि नहीं तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे phone में page app वो download होना शुरू भी हो चुका है और यह थोड़ा सा समय में यहां पर install भी हो जाएगा तो देख सकते हैं आप इंस्टॉलिंग भी होना शुरू हो चुका है तो इस तरह से आप अपने phone में page app को download कर सकते हैं इंस्टॉल कर सकते हैं देख सकते हैं पर पेज एप जो हो चुका है उपन भी हो चुका है इस तरह से कितना आसानी से आपने सीख लिया कि पेज आप को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से